तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Jharkhand Jobs चैनल पर। आज के इस Video में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं टॉप पच्चीस क्वेश्चंस को, जो आने वाले J S S C exams like special branch constable या उत्पाद सिपाही के एग्जाम्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहिए आप हमारे साथ। अगर अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले Video की Notification आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और अगर आपने चैनल को Subscribe कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए पहले सवाल की ओर चलते हैं। तो पहला जो सवाल है, रॉकेट की गति पर कौन सा संरक्षण सिद्धांत लागू होता है? तो इसमें जो ऑप्शन है संवेग का संरक्षण, वेग का संरक्षण, गति का संरक्षण या अभिकेंद्रण। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो ए नंबर है, यानी कि संवेग का संरक्षण। तो अगला जो सवाल है, वायुयान खड़े लूप में हवाई करवत दिखा सकता है। तो इसका जो ऑप्शन है अभिकेंद्र बल के कारण, उष्मा वेग के कारण, घर्षण बल के कारण, विद्युत बल के कारण। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों ए नंबर है, यानी कि अभिकेंद्र बल के कारण। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, सबसे पहले गृह गति नियम का निरू यानी कि शुरुआत किसने किया था? तो इसमें जो ऑप्शन है David Thomson, Johannes Kepler, Hawkins, Johnson. लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो बी नंबर है, यानी कि जॉन्स केपलर। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, तड़ित किसके द्वारा उत्पन्न होती है? तो इसमें जो ऑप्शन है विद्युत विसर्जन, कोणीय संवेग, संवेग शक्ति के वेग से। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों ए नंबर है, यानी कि विद्युत विसर्जन के कारण ही तड़ित यानी कि बिजली जो है उत्पन्न होती है। तो अगला जो सवाल है, बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है, जो अभी हम लोग यूज करते हैं ज़्यादातर समय? तो इसका जो ऑप्शन है पृष्ठ तनाव, बाहरी तनाव, आंतरिक तनाव, घर्षण। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है ए नंबर, यानी कि पृष्ठ तनाव। अगला जो सवाल है दोस्तों, एनोमोमीटर क्या मापने के काम आता है? तो इसमें जो ऑप्शन है गति के वेग को, उष्मा के वेग को, पवन के वेग को, ऊर्जा को। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो सी नंबर है, यानी कि पवन के वेग को। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, फुहारा किस सिद्धांत पर कार्य करता है यानी कि काम करता है? तो इसका जो ऑप्शन है कोशिका सिद्धांत पर, बर्नौली सिद्धांत पर, न्यूटन के सिद्धांत पर, हेग्रो सिद्धांत पर। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों बर्नौली सिद्धांत पर, यानी कि बी नंबर ऑप्शन सही होगा। तो अगला जो सवाल है, न्यूटन का पहला गति नियम संकल्पना देता है। तो इसमें जो ऑप्शन है जड़त्व की, गति की, उष्मा का, ऊर्जा का। लेकिन इसका जो सही उत्तर होगा पहला जो नियम है जड़त्व की है। तो अगला जो सवाल है, मायोपिया का दूसरा नाम क्या है? तो इसमें जो ऑप्शन है दूर दृष्टि, समीप दृष्टि, नेत्रिका, नेत्र दोष। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो बी नंबर, यानी कि समीप दृष्टि। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, लैंप की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर चढ़ता है? यानी कि किरोसिन से जो यूज करते हैं तो किरोसिन किस सिद्धांत पर ऊपर चढ़ता है? तो इसका जो ऑप्शन है केशिकीय घटना, ऊर्जा के कारण, दबाव के कारण, कोशिकीय घटना के कारण। लेकिन इसका जो सही उत्तर होगा वो ए नंबर है, यानी कि केशिकीय घटना के द्वारा। अगला जो सवाल है दोस्तों, एक सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट यानी कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? यानी कि कितने दूरी तक हम लोग दूरी से स्पष्ट देख सकते हैं किसी चीज़ को। तो इसमें जो ऑप्शन है पच्चीस सेंटीमीटर इसका सही उत्तर होगा, यानी कि ए नंबर ऑप्शन सही है दोस्तों। तो अगला जो सवाल है, प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? यानी कि जो सुबह प्रकाश आती है धरती पर तो उस टाइम पर कितना समय लगता है जब सूर्य धरती पर पहुंचती है यानी कि पृथ्वी पर। तो अगला जो सवाल है इसमें जो ऑप्शन सही होगा वो है बी नंबर यानी कि आठ पॉइंट तीन मिनट लग जाते हैं सूर्य को पहुंचने में। वायुमंडल वायुमंडल के ऊपरी भाग में ओजोन परत हमारी रक्षा किसके करती है? तो इसमें जो ऑप्शन है विकिरणों से, परावैज्ञानिक किरणों से, ज्वलन किरणों से, हानिकारक किरणों से। लेकिन इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो है बी नंबर यानी कि परावैज्ञानिक किरणों से। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, रात के समय आवासीय क्षेत्र में शोर का अनुमानित स्तर होता है। तो इसमें जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो है बी नंबर यानी कि पैंतालीस डी बी। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? तो इसमें जो ऑप्शन है तेज गति के द्वारा, विकिरणों के द्वारा, तरंगों के द्वारा, कम गति के द्वारा। लेकिन इसका जो ऑप्शन होगा, सही ऑप्शन होगा वो है बी नंबर यानी कि विकिरणों के द्वारा ही सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर पहुंचती है। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, रात में तारे क्यों चमकते हैं? तो इसमें जो ऑप्शन है अनेक अपवर्तन के कारण, अनेक परावर्तन के कारण, उष्मा के कारण, ऊर्जा के कारण। लेकिन इसमें जो ऑप्शन सही होगा दोस्तों वो है ए नंबर यानी कि अनेक अपवर्तन के कारण। इसका सही ऑप्शन जो है ए नंबर है। तो अगला जो तो अगला जो सवाल है दोस्तों, फाउंटेन पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है यानी कि काम करता है? तो इसका जो ऑप्शन है किस नियम पर काम करता है, इसका सही क्वेश्चन जो है फाउंटेन पेन किस नियम पर काम करता है। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो है ए नंबर यानी कि केशिका क्रिया के द्वारा फाउंटेन पेन काम करता है उसके नियम के अनुसार। तो अगला जो सवाल है, प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने मापा था? तो इसमें जो ऑप्शन है Newton, Romer, Hawkins, doctor Bhabha. लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है बी नंबर यानी कि रोमर ने ही प्रकाश का वेग को सबसे पहले मापा था सर्वप्रथम। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, किसी पिन होल कैमरा में हमें सामान्यतः क्या मिलता है? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों बी नंबर है यानी कि उल्टी छाप। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, श्वेत प्रकाश को भिन्न भिन्न रंगों में विभक्त करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? आपने जब स्कूल में देखा होगा कि प्रिज्म के द्वारा ही हम लोग सात रंगों में देखते थे सूर्य के प्रकाश को। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो है ए नंबर यानी कि प्रिज्म, सही ऑप्शन ए नंबर है। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, हीरे की चमक का क्या कारण होता है? तो इसमें जो ऑप्शन है प्रकाश की बाहरी परावर्तन, प्रकाश का आंतरिक परावर्तन, बहुलित आंतरिक परावर्तन, बहुलित बाहरी परावर्तन। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है बी नंबर यानी कि प्रकाश का आंतरिक परावर्तन। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, बस में ड्राइवर के पास लगा दर्पण कौन सा दर्पण होता है? तो इसमें जो ऑप्शन है उत्तल दर्पण, सामान्य दर्पण, अवतल दर्पण, कैमरा। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है ए नंबर यानी कि उत्तल दर्पण। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, ऑटोमोबाइल मोटर कारों में हाइड्रोलिक ब्रेकों के कार्य कारण पर कौन सा नियम लागू होता है? तो इसमें जो ऑप्शन है उष्मा का नियम, पास्कल नियम यानी कि पास्कल का नियम होता है, तो आवेश का नियम, गति का नियम। लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है बी नंबर यानी कि पास्कल नियम।
तो अगला जो सवाल है दोस्तों, सर्वोत्तम उष्मा सुचालक होते हैं, तो इस उष्मा का सर्वोत्तम उष्मा सुचालक है, तो इसमें जो ऑप्शन है पारद का, उष्मा का, गति का, गोले का, लेकिन इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो है ए नंबर यानी कि पारद का। तो अगला जो सवाल है दोस्तों, द्रव्य तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होता है क्योंकि गैस बाकी बात डैश है, तो इसमें जो ऑप्शन है द्रव की अपेक्षा अधिक प्रसार करती है, द्रव की अपेक्षा कम प्रसार करती है, अधिक मात्रा में फैलती है, कम मात्रा में फैलती है। लेकिन इसका जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आपको Video अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए, साथ में अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और अगर आपको Video बहुत ही अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।